हलो व्रेंड्स वेलकम टू नुलेजव दोस्तों आज हम जानेंगे गाजर के कुछ गरेलू उपायों के बारे में गाजर के गुद्य के बीच में सक्त लंबी लकडी होती है जिसे गाजर की हड़ी कहते हैं इसमें बीटा के रोटी नामक ओजदिये तत्व पाया जाता है यह कैंसर पर नियंतरन करने में उपयोगी है लंबी बीमारी भोगने के बाद उसकी ख्षति पूर्टी करने में गाजर का रस बहुत ही प्रभावकारी है इससे रोगी जुस्त ताजगी से बरपूर और सक्तिसाली बनता है विटामीन ए की कमी से नेत्र जोती कमजोर होते होते व्यक्ति अंदा भी हो सकता है गाजर विटामीन ए का बंडार है लंबे समय तक गाजर पालक का रस एक गिलाज पीते रहने से चस्मा भी हट सकता है गाजर और पालक प्रतेक का रस समान मात्रा में मिला कर नित्य दो बार पीएं कच्ची गाजर चबाकर खाने से सरवादिक लाब होता है गाजर की पत्यों की सबजी खानी जाईए गाजर की पत्यों में गाजर से 6 गुना अधिक लो तत्व होता है गाजर के गुन दूद, कोड लिवर, ओयल और लाल पाम के तेल के गुनों के समान होता है गाजर प्याज हारा दन्या की सलाद नित्य खाने से बाल जड़ना बंद हो जाते हैं इस सलाद से फॉसफोरस अधिक मिलता है जो बाल जड़ना रोकता है गाजर पालक के रस का एक गलास नित्य पीने से काफी लाब होता है गाजर, पालक, चुकंदर का मिस्रित रस एके गिलास नित्य दो बार पीने से रत बढ़ता है गाजर और पालक के रस में सिखा हुआ जीरा, काला नमक मिलाकर पीने से गुनवता बढ़ जाती है गाजर का रस हर प्रकार के ज्वर, दूर्बलता, नाड़ी समन्दी रोग, निरासा की अवस्ता में लाबदायक है सर्दी के मोसम में गाजर के सेवन से सरीर गर्प रहता है और सर्दी से बचा होता है विबिन रोगों से ग्रस्त लोग, पोजन के रूप में जब गाजर का रस लेते हैं तो उनके स्वाश्ति में तेजी से सुदार होता है गाजर में दूद के समान गुण हैं, गाजर का रस दूद से भी उत्तम हैं दूद न मिलने पर गाजर सेवन करके दूद के सारे गुण प्राप्त किये जा सकते हैं ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फोर वाचिंग दिस वीडियो